दोस्तों, जब इस तरीका से अरबी के पत्ते का पकौड़ी बनाएंगे तो बहुत ही झटपट बनकर तैयार होगी, एकदम कुरकुरा करारे, एकदम खस्ता, जिसमें मिले दादी नानी और मम्मी के हाथ का स्वाद, जिसे हम पात्रा पित्रोड़ रिकवच बोलते हैं। वो जो शिकायत होती है ना कि कुरकुरा नहीं बनते हैं, गले में खराश हो गई है, बहुत झंझट लगती है, घंटों टाइम लग जाता है, तो आपको कोई भी शिकायतें नहीं होगी। इस तरीक़ा से आप बनाएंगे, आपके पतरा पित्रोड़ यानी रिकवच बहुत ही बराबर बनेंगे। तो चलिए इसे शुरू करते हैं बनाना। तो फ्रेंड, इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने अरबी के पत्ते लिए हैं और इसको अच्छा से मैंने धो के साफ़ कर लिए हैं। और इसका जो ऊपर का डंठल वाला भाग है ना, इसको हटा देंगे। इस डंठल का बहुत ही बढ़िया सब्जी भी बनती है। अगर सब्जी की रेसिपी आप लोग को चाहिए तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं वीडियो आप लोग के साथ शेयर कर दूंगी। तो अरबी के पत्ते का जो ऊपर का डंठल है मैंने हटा दिया है और बीच का जो नसें हैं ना, इसको हमें हटाना है, काटना बिल्कुल भी नहीं है। बेलन से इस तरह से इसको दबाते हुए बेल लेंगे तो ये एकदम मुलायम सॉफ्ट हो जाएगी। जब इसे हम बनाएंगे ना तो बिल्कुल भी नहीं फटेगी। तो जो नसें हैं देख सकते हैं एकदम दब गई है और एकदम सॉफ्ट मुलायम हो गई है। इस तरह से बेल लेना है और बनाने में भी कोई झंझट नहीं होगी। तो सभी अरबी के पत्ते का जो नसें हैं मैंने इस तरह से दबा दिया बेलन से। अब मसाला तैयार करेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है लहसुन की कलियाँ, उसको छील लिया है। साथ में इसमें डाल देंगे तीखा के लिए हरा मिर्च चार से पाँच। आप लाल मिर्च पाउडर का भी इस्तेमाल करते कर सकते हैं या सूखा मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ में मैंने एक प्याज डाला है, इससे क्या होगी, गले में खराश बिल्कुल भी नहीं आएगी। और साथ में मैंने एक छोटी चम्मच जीरा डाला है और थोड़ा सा मैंने इसमें काली मिर्च डाला है। अब इसमें हम डालेंगे आधी टीस्पून धनिया साबुत। इस सब मसाला मैंने कच्चा ही डाला है। और इसमें हम डालेंगे आम की खटाई, हल्का सा खटा खटास आने के लिए। आप चाहे तो आमचूर का पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको बारीक पीस लेंगे। तो यहाँ पे मैंने मसाला पीस लिया है, बहुत ही बारीक पीसा है और इसका जो टेस्ट है ना फ्रेंड, बहुत ही लाजवाब आएगी। हमारी जो नानी दादी अम्मा बनाती है ना, बिल्कुल इसी तरीक़ा से बनाती है। इसमें मैंने डाला है आधा कप बेसन और एक कप मैंने लिया है चावल का आटा। इसमें डालेंगे आधी टीस्पून हल्दी पाउडर, साथ में डालेंगे इसमें स्वाद अनुसार नमक।
अब इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा हींग। हींग अगर तेज़ है तो थोड़ा कम डालिएगा, हल्का है तो थोड़ा ज़्यादा डाल दीजिएगा। साथ में हम डाले हैं सफ़ेद तिल, इससे काफ़ी अच्छा क्रिस आएगी और हमारी जो पकौड़ियाँ बनेगी बहुत ही ज़्यादा लाजवाब बनेगी। अगर आप सफ़ेद तिल डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, या तो हटा सकते हैं। पहले मैंने आटा को अच्छा से मिला लिया है। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसको गूँथ लेंगे। पहले इसको बहुत ज़्यादा गीला नहीं गूँथेंगे, इसको नरम ही गूँथ कर तैयार करेंगे इस तरह से। अब इसमें का आधा पेस्ट हम निकाल देंगे बाहर, आगे हम इस्तेमाल करेंगे तो दूसरे बर्तन में इसको हम निकाल के रख देंगे। और आधा जो पेस्ट बची हुई है इसमें अब थोड़ा सा पानी डालकर इसको गीला सा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इसमें ज़्यादा पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है और बहुत ज़्यादा इसको पतला नहीं रखना है। इस तरह से इसको एकदम नरम गूँथना है इस तरह से। इसके बाद में एक पत्ता को लेना है इस तरह से। पानी बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए फ्रेंड। पानी को पहले अच्छा से धोने के बाद पोंछ लीजिएगा कॉटन कपड़ा से। अब इसके बाद में पेस्ट को लेंगे और उंगलियों से दबाते हुए चारों तरफ अच्छा से इसके ऊपर लेप लगा देंगे। तो आप चाहे तो इससे मोटा भी लेप लगा सकते हैं। मसाला जो बना है फ्रेंड बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है। इस तरीक़ा से एक बार ज़रूर से आप लोग बनाकर ट्राई करिएगा। अब दूसरा भी पत्ता हम उसके ऊपर रख दिए हैं और उसके ऊपर भी लेप लगा दिए हैं। और इसी तरह से एक एक पत्ता को हम ज्वाइंट करते जाएंगे और उसके ऊपर लेप लगाते जाएंगे बेसन का इस तरह से। तो यहाँ पे मैंने सात से आठ पत्ता ज्वाइंट कर दिया है। तो तर के ऊपर एकदम नहीं लगाना है, इसको फैलाते हुए लगाना है। अब एक साइड से इस तरह से फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर पेस्ट लगाएंगे। तो उंगलियों से दबाते हुए लगाना है कि अच्छा से ये ज्वाइंट हो जाए, चपक जाए। तो दूसरे साइड भी मैंने इस तरह से अच्छा से फोल्ड करके चिपका दिया है। अब नीचे की तरफ इस तरह से मोड़ेंगे और उसके ऊपर हल्का सा पेस्ट लगाएंगे और इसको दबाते हुए उंगलियों से इस तरह से रोल बनाकर तैयार करना है। तो टाइट ही इसको रोल बनाइएगा ताकि ये खुले ना। और थोड़ा-थोड़ा पेस्ट दोनों साइड हम लगा देंगे इस तरह से। तो इस तरीक़ा से आप फ्रेंड पत्ता बनाएंगे, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है और बहुत लाजवाब बनती है और बहुत कुरकुरा भी बनती है। तो यहाँ पे मैंने एक रोल बनाकर तैयार कर दिया है। अब इसको हम चाकू की मदद से कटिंग कर लेंगे। आपको कितना मोटा और कितना पतला कट करना है आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं पीसेस जो है मैं कट करके आप लोग को दिखा रही हूँ कितना अच्छा से निकल रहा है। तो चलिए इसको कटिंग कर लेते हैं।
तो फ्रेंड, एक बात का मैं आप लोग को याद भी दिला दे रही हूँ साथ में कि अरबी की पत्ते की ये पकौड़ियाँ आप लोग को कैसी लग रही है। अगर पसंद आएगी तो वीडियो को एक लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर ज़रूर से कर दीजिएगा। और जो फ्रेंड फेसबुक पेज पे देख रहे हैं, फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर से करिएगा। और हाँ, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ आप तक वो वीडियो तुरंत का तुरंत पहुँच जाए। यहाँ पर तेल को मैंने अच्छा से गर्म कर लिया है और एक एक पकौड़ियाँ को मैंने डालकर उसको ढक दिया था पाँच से छः मिनट तक मीडियम लो फ्लेम पे। उसके बाद में जब नीचे सुनहरा गोल्डन लाइट कलर आ जाए, इसको एक एक करके इस तरह से पलट देना है। आप चाहे तो थोड़ा सा तेल में भी इसको तल सकते हैं या इससे ज़्यादा भी तेल ले सकते हैं। ये पकौड़ियाँ बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनती है, स्वादिष्ट बनती है। वापस मैंने इसको तीन मिनट तक ढक दिया है मीडियम लो टू फ्लेम पे और अच्छा से नीचे ऊपर सुनहरा लाइट और कुरकुरा होने तक तेल में तल लिया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि जो पकौड़ियाँ मैंने बनाया है बहुत ही अच्छा से कुरकुरा हो गया है और कलर भी बहुत ही ज़्यादा प्यारा आया है। अब इसको हम निकाल लेंगे दूसरे प्लेट में। आप लोग को एक टिप्स मैं बता रही हूँ फ्रेंड, इस तरीका से आप ढककर पकाएंगे तो बहुत ही जल्दी बन जाएगी और बहुत ही कम समय में ये बनकर तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पर मैंने प्लेट में अच्छे से लगा लिया है। तो लीजिए फ्रेंड, पत्ते की पकौड़ियाँ बनकर तैयार हो गई है। बहुत ही ज़्यादा चटपटा, स्वादिष्ट और एकदम क्रिस्पी बनती है और खाने में इतना ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है कि पूछिए मत। एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा, आप लोग को बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। इस तरीक़ा से हमारे घर में बनती है, हमारी नानी, दादी, मम्मी इस तरीक़ा से बनाती हैं पकौड़ियाँ। और हमारी दादी ना इस तरीक़ा से बनाती थी तो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आती थी। तो मैंने सोचा कि आप लोग के साथ में भी इस तरीक़ा से शेयर कर दूँ, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। और इसको चौबीस घंटा भी रख देंगे ना तो ऐसे के ऐसे कुरकुरा बनेगी। तो मैंने तोड़कर भी आप लोग को दिखा दिया है। तो अब चलिए अब दूसरी रेसिपी को हम बनाकर तैयार कर लेते हैं। आधा जो मैंने रखा था पेस्ट, उसमें थोड़ा सा अजवाइन डाल देंगे इस तरह से हाथों में मसल कर क्रश करके। और इसके बाद में मैंने तीन पत्ते को बचा के रखा था, उसको मैं पतला पतला चाकू की मदद से कटिंग कर लिया है। साथ में थोड़ा सा हमने तेल डाल दिया है, इसमें ज़्यादा जा नहीं डालना है, बस थोड़ा सा दो चम्मच के लगभग में डाल देना है छोटी चम्मच से। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है। अब इसको हम रख देंगे साइड में। यहाँ पे मैंने लिया है चकली मेकर मशीन।
देख सकते हैं। और चकली मेकर मशीन में मैंने तेल लगा दिया थोड़ा सा ताकि चिपके ना। अब इसमें हम सभी पेस्ट को भर देंगे। आप चाहे तो आप खाली बोतल में भी भर के इसको बना सकते हैं, वो उसमें भी बहुत आसानी से बन जाएगी, या पाइपिंग बैग में या दूध की थैली में भी बना सकते हैं। इस रेसिपी को आप 10 से 15 दिन तक भी रखकर खा सकते हैं फ्रेंड, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। अब इसके ऊपर ढक्कन लगा देंगे इस तरह से और टाइट इसको कस देंगे। कसने के बाद में इसको हम एक प्लेट पर ऊपर का पेच घुमाते हुए इस तरह से चकली की तरह बनाकर तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड चकली की जैसी बिल्कुल ये लगती है और खाने में इसका जो स्वाद है ना बिल्कुल डिफरेंट आती है, बिल्कुल अलग रहती है। तो एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा फ्रेंड, आप बार बार बनाना पसंद करते हैं करेंगे। इतनी स्वादिष्ट, इतना चटपटा बनती है ना कि पूछिए मत। जब मैंने अपने घर में इस तरीका से बनाया ना तो पूरा का पूरा एक ही दिन में ख़त्म हो गया था, दोबारा मुझे बनाना पड़ा था। सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आई थी। तो यहाँ पे मैंने तलने के लिए तेल डाल दिया है, तेल गरम हो गई है। और इसके बाद जब नीचे सुनहरा गोल्डन लाइट कलर आ जाए और ऊपर की तरफ इसको पलट देना है इस तरह से, और इसको सुनहरा लाइट और क्रिस्पी होने तक तेल में इसको तल लेना है। तो बहुत ही अलग ये नाश्ता है फ्रेंड, आज से पहले कभी ट्राई नहीं किया होगा, एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा। दोनों तरीका का नाश्ता आप लोग को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। जैसे ही कुरकुरा हो गया है, मैंने इसको तेल में से निकाल लिया है। तो लीजिए फ्रेंड, हमारी दूसरी नाश्ता भी बनकर तैयार हो गया है, एकदम कुरकुरा खस्ता और इतना मज़ेदार है कि पूछिए मत। तो एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा। फिर कल मुलाकात होगी आप लोग के साथ में एक दूसरी नई रेसिपी के साथ में। तब तक के।